सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां कैसा रहीगा आपका दिन सुरुवात करते हैं आज के सुवविचार सी जिस दिन आपके सामने कई समश्याएं ना आएं आप सुनिश्यत हो सकते हैं कि आप गलत मार्ग पर चल रही हैं निरंतर सिखते रहना ही जीवन का मुल मंत्र है, रुख जाना मृत्यु शमान है, सक्ती जीवन है, निर्बलता मृत्यु है, विस्तार जीवन है, संकूचन मृत्यु है, प्रेम जीवन है, द्वेश मृत्यु है. आज का पंचांग आज का भी जीत महुरत अर्थाद दिन का सबसे सुप समय दुपहर बारा बचकर साथ मिलट से बारा बचकर उनसाट मिलट तक रहेगा आज अंद्रमा व्रिशब रासी पर संशार करेगी और आज शूर्या करकराशी पर रहेंगी कुम्रा से 13 जुलाई 2022 दें शनीवार आज उल्लास और कुछ कर गुचरने के मूड में हैं आज के सामने आज बहुत से ओशर आएंगे और आप उनका पूरा लाब उठाने के लिए बहुत उशामी हैं आज अगर आप अपने दिल की सुनेंगे तो वित्ती नीची जीवन तथा सम्मंधों में भी बहुत शफलता मिलेगी आज दिन घटनाओ भरा रहेगा और आप इसका हर एक पल आनन उठाएंगी किसे दुरगटना या चोट की वज़े से मुकदमी की शंभावना है कड़ी मेहनत अभी जिरूरी है जो आप पर निर्भर है उनका धिहार रखें जैसे बच्चे और आपके पालतु जानवर सेवा करना या स्वेम सेवा के रूप में कार करना अभी आपके लिए एक अच्छा अनुभा हो शकता है आज अपने आवेगों पर कम नियंतन होने के कारण आप उदास मैसूस कर शकती है आपको केवल अपने ले को समय चाहिए ताकि आप सोच सके और समश्याओं को हल कर सके अपने पीछली सफलताओं और उपलब्धियों के बारे में विचार करें और इन समश्याओं से निकलने का रास्ता आप स्वैम ही बना लेंगी अपने मन मताबिक कारियों पर ध्यान केंदित रखें आपको अवश्य ही सफलता हासिल होगी समाची गती वीदियों में बढ़ चड़ कर हिस्सली कुछनकारात्मक प्रवित्ती के लोग आपके लिए परशानी खड़ी करने की कोशिश करेंगी परन्तों उनकी यह साजिस विफर रहे की आपके द्वारा किये गए कामों का फल कुछ हद तक प्राप्त हो रहा है आपको कुछ काम के लिए अभी भी सहियम बनाय रखना होगा आपके द्वारा प्राप्त हो रहे मार्गदर्शन की वज़े से अन्या लोगों के जीवन में शकरात्मक बदला होता हुआ नजर आईगा अपनी शकरात्मक उर्चा कर इस सम्माल खुद के सपनों को सकार करने के लिए करी कज्या से सम्मंदित महत्वपूर्ण निर्ने लेने के लिए आप अभी सक्षम नहीं है कुछ दिनों के बाद विचार करके आगे बढ़ी केवल पार्टनर की बातों पर ही ध्यान देनी की बच्चाय से आप खुद की महत्वपूर्ण काम को नजर अंदाश ना करी कमर में जकडन मैसूस होगी कचरे के ठेके दारों के लिए नए काम में आगे बढ़ने का समय है विध्यार्थी वर्ग को परिक्चा सम्मंदित मामलों में अनुकूलता रह सकती है बुवा पक्चे के साथ तालमिल अच्छा रह सकता है सांस के मामली में परियाप्त सजकता बढ़ती बैंकिंग छेत्र के कार्मिकों के लिए इस थानांतरन का मामला पक्च में रह सकता है किसे समाजिक आयोजन में भाग ले सकती है रेट सम्मंधित अटका हुआ मामला आगे बढ़ सकता है खर्च की अधिकता भी रह सकती है खुला काम करने वाले कमपाउंडरों के लिए काम की अधिकता रह सकती है कोई विशेद ची किस्सकी इचाच करवानी है तो करवा सकती है भावनात्मक सम्मंधों में सरलता भी रह सकती है, अंदरूनी स्वास्ता खराब भी रह सकता है गर्भवती महिलाओं को अधिक सर्जक्ता रखनी है इंडोर खेलों के कोचों का नुकुलता रह सकती है, परवारिक वातवरन को तनाउग रस्तव होने से बच्छा है पाचन समंधी समश्या का दिहार रखी खनन कारोबारी समल कर समय बिताएं साच्छेदारी के काम में विवाद है तो मामलग खिलाब जा सकता है कलर कर ग्रेट के लोगों को समल कर रहना होगा, माईग्रेन दुखी कर शकता है शौधानिया गर के वरिष्टों और बुजूर के लोगों की सलाप पर अवश्य ध्यान दे आपको कोई महत्वपूर्ण सलाह मिल सकती है जो की भविश्य में बहतरीन फायदेमन साबित होगी परन्तु अपने मन को से यमित रखें और एगो हावी ना होने दे बात करते हैं लब लाइफ की दामपत्त जीवन सुखद रहेगा परन्तु गलत सम्मंदों से दूर रहे अन्यता आपके घर में कलेश हो सकता है अच्छा आपको चारु तरब से रोमेंटिक सम्मंद की और शर मिलेंगे लेकर आपको अपना पार्टनर चुनने से पहले अपनी प्रात्मिकताओं के बारे में सोच लेना चाहिए ताकि भविशे में कोई समश्या ना आए अगर आपका पहले से कोई सम्मंद है तो आप इसे अगले इस सर पर ले जा सकती है आपका पार्टनर फिल हल आपको लेकर काफी पोजेसिव और अंतरंग नुभव करेगा अब आपकी प्रतिक्रिया से इस सम्मंद का आगे करुक तै होगा आशब कुछ हैसे लोगों से मिलने वाले हैं जो पूरी उम्रा आपका साथ देंगे वेस्तर रहने के कारण आप अपने साथी को कम समय दे पाएंगी आपका रोमेंटिक मूड प्यार में आपके उश्या को और भी बढ़ा देगा आप या बात अच्छे से जानते हैं कि अपने साथी का हाथ थाम कर सारा जहां जीश सकते हैं आपकी भौनाएं आज आप पर हावी होगी जिससे कुछ उदासिन मैसूस करेंगी कुछ समय अपने और अपने साथी के बीच की गलत फ्यामियों को दूर करने में व्यतित करें या समय मुश्किल जरूर है किन तू समय हमेशा एक जैसा नहीं रहता बात करते हैं करियर की अज दोस्तों के साथ समय बिता कर आप न केवल अपने उदासी से छुटकारा पाएंगे बलके अपने कोशल का प्रदर्शन भी कर पाएंगे अपने उश्या या सेवा की गुर्वत्ता में बढ़हावा करके आप मार्केट में धूम मचा सकते हैं किसी खास से मिला धुखा आपके लिए भविश्य में सबक साबित होगा यह दिन आपके लिए कुछ खास लेकर आया है आज आप जीवन में उतार और चड़ाव दोनों मैसूस करेंगे अपने एक्छाओं को पूरा करने के लिए आपको अपनी नीतिया और सौदों को फिर से विवस्तित करने के आवश्यक्ता है नौकरी में किसे अप्रत्यासत घटना की संभावना है मौके का फायदा उठाएं और एक समय में एक ही कारी करें आप अपने एक्छाओं को पूर्ण करने के लिए चाल चलने की कोशिश कर रही हैं लेकिन आप इन बातों में लिपता ना हूँ नहीं तो आप मुशीबत में पढ़ सकती हैं जो इतने सालों में आपने अपने लिए बनाया है इसलिए इस तरह के रितग्य से दूर रहें और बस आप अपनी इस कार्य में इमांदारी का प्रदर्शन करें जिस सरह से आपनी हमेशा से किया है उत्तम ग्रह इस्थिती बनी हुई है परन्तु इनका उप्योग करना आपकी कार्य चमता पर निर्भर करता है कुछ नए प्रपोसल भी मिलेंगे नौकरी में उचित कार्य चमता के बल पर आपकी पडुननती भी सुनिश्यत है बात करते हैं सेहत की डैपिटिश्ट तथा ब्लड प्रेशा से सम्मंदित लोग अपना विशेज धिहार रखें नियमे जाच करवाते रहें आप इछले कई दिनों से अच्छी नीद नहीं लेपा रही है अगर कुछ दिन और ऐसा ही चलता रहा तो आपको अनिंद्रा की बिमारी हो जाएगी इसलिए बिस्तर से उठने और सोने का एक निश्षित कारिक्रम बनाए और अच्छे से उसका पालन करें बहतर मार्गदर्शन के लिए अपनी अंतरात्म की आवाज सुने और माने जो आपको इन ही बातों का ध्यार रखने को कहेगी आज का उपाए आशब शनी भगवान ची को तेल अरपित करें शुब रहेगा जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें आपका दिन शुब हूँ